indian tv news, देश का तेजी से बढ़ता न्यूज नेटवर्क।
होली मनाने मायके आई महिला नवविवाहिता के साथ दो सगे भाई व पति की आज तालाब में गिरने से दर्दनाक मौत हो गई। आसपास के प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि सभी मौत एक दूसरे को बचाने के चक्कर में हुई है। हादसा रतलाम जिले के औद्योगिक थाना क्षेत्र अंतर्गत गांव में डेलनपुर में एक दंपति की शादी एक माह पहले हुई है। महिला होली मनाने पिता के घर अपने गांव डेलनपुर आई थी। पति के साथ उसके दो सगे भाई भी हादसे के शिकार हुए हैं। मृतकों को निकालने के लिए गांव के साथ अन्य आसपास के निवासियों ने किया नाकामी चलते जिला प्रशासन द्वारा रेस्क्यू ऑपरेशन टीम को बुलाया गया और कड़ी मेहनत के बाद अंदर लोहे के एंकर कड़िया पानी के अंदर डाली गई। गोताखोरों द्वारा किए गए भरसक प्रयास में महिला के साड़ी फेंकी जंजीर फंस गई। मृतक महिला हाथ लगी। पानी से बाहर निकालते ही शरीर से पानी निकालने के लिए पेट पर पंपिंग की शायद बच सके, प्रयास नाकाम रहा। उसके बाद रेगुलर चलते मिशन में लगभग दो घंटे में एक एक कर काफी समय के बाद चारों को निकाल लिया गया। एम्बुलेंस से मेडिकल कॉलेज पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया। मरने वालों में विनोद कटरा उम्र तेईस वर्ष, रूपा कटरा बाईस वर्ष, लखन उर्फ लड्डू चौदह वर्ष, किशोर उर्फ आलू ग्यारह वर्ष है। घटनास्थल पर SP Shri Abhishek Tiwari, collector Suryavanshi सा रतलाम, एडिशनल एसपी सीएसपी पाटीदार जी, तहसीलदार ग्रामीण विधायक दिलीप जी मकवाना आदि घटनास्थल पर पहुंचे थे। मृतक के परिजन मजदूरी करते हैं। बताया जा रहा है कि खेत पर बने स्टॉप डैम जहां गांव डेलनपुर में होली खेलने के बाद दोपहर में नहाने के लिए खेत पर बने स्टॉप डैम आए थे। तालाब में पानी भरा होने से किनारे पर मिट्टी की चिकनाहट थी, साथ तिरपाल बरसाती पर चिकनी काई जमी हुई थी। तालाब के किनारे बहुत ढलान के थे। बचाव के लिए तालाब के किनारे पर रस्सी या बचाव के कोई साधन उपलब्ध नहीं थे। ऐसे स्थिति में एक दूसरे को बचाने की कोशिश में चारों की एक साथ मौत हुई। इस दुखद घड़ी में मुख्यमंत्री सीएम श्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा मृतक को चार चार लाख रुपए देने की घोषणा की है। सीएम ने घटना को दुखद बताते हुए लिखकर ट्वीट किया है। रतलाम ग्रामीण विधायक श्री मकवाना ने मृतक परिवार के साथ तालाब में डूबने की घटना को दुखद घड़ी में विधायक निधि से दस दस रुपए की आर्थिक सहायता राशि की घोषणा की है। संवेदनाएं व्यक्त करते हुए कहा कि सरकार हर संभव प्रयास कर मृतक परिवार के साथ खड़ी है। रंग गुलाल होली के पावन पर्व पर आज गांव में।
मातम छा गया। एक ही घर से दो सगे भाई की अंतिम संस्कार शव यात्रा निकाली व दोनों भाइयों को एक ही चिता पर डेलनपुर तथा मृतक नवविवाहिता दंपति विनोद कटरा संगनी रूपा कटरा पति पत्नी दोनों की एक ही चिता पर गांव इसरथुनी में अग्निदाह संस्कार हुआ। पूरा गांव इस तरह के दुखद घटना को जीवन पर्यंत भुला नहीं पाएगा। indian tv news से दौलत राम पाटीदार की रिपोर्ट।
यहाँ पर डेलनपुर एक गांव है, जिसपे खेत से लगा हुआ एक तालाब है यहाँ पर, जिसमें चार लोगों के डूबने की दुखद घटना सामने आई है। इसमें यहाँ पहुंचकर ये समझ में आ रहा है कि संभवतः उनमें से जो पहले एक दो जो बच्चे हैं ग्यारह बारह साल के, उनमें से कोई फिसल गया होगा नीचे या नहाने के लिए उतरा, ये अभी क्लियर नहीं है, पर उनको बचाने के लिए बाकी अन्य लोग उनके पीछे जाते गए और चार लोगों की इसमें डूबने से मृत्यु हुई है। तीन इसमें जो है भाई बहन है और चौथा जो है उस जो डूबने वाली मृतक महिला के पति हैं। ये डेलनपुर और ईश्वरतुनी गांव के रहने वाले हैं और इनको सभी एक घंटे के ऑपरेशन में चारों ही मृत शरीरों को बरामद कर लिया गया है तालाब से। अभी उनको पीएम के लिए रवाना किया है मेडिकल कॉलेज और आगे के पीएम की रिपोर्ट के आगे फिर कार्रवाई की जाएगी।
सर ये खेत इनका स्वयं का था या काम करते थे, क्या पता लगा?
ये काम भी नहीं करते थे, स्वयं का भी नहीं था, क्योंकि स्वयं जिनका था वो एक दूसरे व्यक्ति हैं, वहाँ मौके पर मौजूद थे, उनसे बातचीत हुई है। और कभी ऐसा आना जाना, क्यों इस बार आ गए, कैसा हुआ, जो प्रत्यक्षदर्शी हैं, तीन चार ऐसे नाम सामने आए हैं जिन्होंने शायद देखा है या सुना है घटना को आसपास से, उनसे बातचीत करके उनके कथन लेकर सारी चीज़ें इसमें क्लियर की जाएंगी।
सर टोटल कितने लोगों की मौत हुई है सर इसमें?
चार लोगों की दुखद मृत्यु हुई है।
ठीक है सर। दो लड़के और एक लड़की है, तीनों भाई बहन है। लड़की की शादी अभी हुई थी, एक महीना हुआ। जमाई कहाँ के हैं? ईश्वर तो नहीं किए। यहाँ क्या करने आए थे? मजदूरी करते थे, हमेशा यहीं काम करते थे।
का मैं सहयोग करूंगा। आज जो एक ही परिवार के तीन भाई बहन और एक जमाई जो वो रतलाम ग्रामीण के हैं, ये दुखद जो घटना हुई है ये नहीं होना चाहिए। और शासन की तरफ से जो भी सहयोग होगा मैं पूरी तरह से इनके साथ में हूँ। ये जो आज इन।
indian tv news, देश का तेजी से बढ़ता न्यूज नेटवर्क।